पुर्स्क में कुदा नेटों, रूस से सीधी जंग शुरू क्या अब हारते हाफते और करहाते युखेनी सेना को बचाने के लिए नेटों के लड़ाके पुर्स्क में रूसी सेना से जंग करने को मजबूर हो गए पहले आप कुर्स्क में पकड़े गए नेटों के इन लड़ाकों के चेहरों को गौर से देखिए जिने पुतिन के बेहत वफदार चेचन लड़ाकों ने पकड़ा है फिर हम आपको बताएंगे कि कुर्स्क में नेटों जंग में क्यूं उत्रा है और क्यूं पुतिन कह रहे हैं कि अब नेटो देशों पर सीधा हमला बहुत जल्द होने जा रहा है पुतिन का देश नेटो से सीधा युद्ध 6 अगस 2024 को रूस के कुर्सक में युकरेनी सेना ने बड़ा हमला करके पूरी दुनिया को हैरान कर दिया था नेटो के टॉप कमांडर्स तक युकरेनी सेना की जमकर तारीफ कर रहे थे उस वक्स जेलेंस्की ने दावा किया था कि उन्होंने रूस के कुर्सक में लगबग 1300 वर किलोमीटर इलाके पर पूरी तरहां से कबजा कर लिया है लेकिन एरानी की बाद तो ये है कि जैसे ही रूस ने कुर्सक में युकरेनी सेना पर चोतरफा पलटवार किये युकरेनी सेनिक मोर्चा छोड़ कर भाग खड़े हुए हालात ये हो गए कि महस 6 हफते के अंदर ही युकरेनी सेना ना सिर्फ कुर्सक में बुरी तरहां से घिर गई बलकि युकरेन के पॉक्रोसक शहर के बेहत पास तर रूसी सेना पहुँच गई ऐसे हालात में नेटों ने अचानक जंग में अपने ऐसे लड़ाकों को उतार दिया जिनका रिकॉर्ड मिलना बेहत मुश्किल है लेकिन अब चेचन लड़ाकों की अकमत स्पेशल फोर्स ने ऐसा धमाका किया है कि नेटों के होश उलगाए जरा ये वीडियो देखिए जिसमें अकमत स्पेशल फोर्स के चेचन कमांडर अब इस यारुनूश अलाउदिनोव ने बहुत बड़ा दावा किया है अलाउदिनोव का दावा है कि इस वक्त कुर्सक में रूसी सेना पर नेटों की गुप्त फोज हमला कर रही है अलाउदिनोव ने एक वीडियो में ये साबित करने की कोशिश की है कि कुर्सक में सैकडों नेटों के भाड़े के सैनिक मारे गए है जबकि कैई नेटों लड़ाकों को चेचन लड़ाकों ने पकड़ लिया है चेचन कमांडर अलाओ दिनोब ने ये भी दावा किया है कि जेलेंस की पूरी तरहां से नेटो की एक कटपुतली बन कर रहे गए हैं राष्टपती पुदिन पहले से ही चेचेनिया रेपब्लिक के चीफ रमजान कादिरव को निर्देश दे चुके हैं कि उकरेणी इलाकों को पूरी तरहां से तबा कर डालो रूसी सेना और चेचन लड़ाकों के डबल अटैक को युक्रेणी सेना और नेटो के लड़ाके जेल नहीं पा रहे हैं इधर पुतिन ने कुर्स के लेकर पुक्रोस तक एक के बाद एक इलाकों को जीतना और आजाद कराना शुरू कर दिया है वाशिंटन डीसी तिंग टैंक ने दावा किया था कि युक्रेणी सेना ने रूस के कुर्स कोबाल्स्क में काफी बड़ात बना ली थी लेकिन रूसी सेना ने 15 सितंबर तक फिर से युक्रेण से अपने इलाके चीन लिये रूसी सेना इतनी जल्दी युकरेनी सेना को कैसे हराब आई है इसके पीछे की वज़े खुद जाने अंजाने में जेलंस्की बता चुके हैं जेलंस्की ने कहा था कि पिछले हफ्ते लगभग 35,000 रूसी सेनिकों ने कुर्सक में युकरेनी सेना पर हमला किया है ये संख्या कुर्सक में युकरेनी सेना के मुकाबले दो गुनी है। इधर अमेरिका ने अनुमान लगाया है कि रूसको कुर्सको पूरी तरह से जीतने के लिए 20 ब्रिगेड और 50,000 सैनिकों की जरूरत होगी। कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि रूसको पहले ही पता चल चुका है कि रूसकों के खिलाफ नेटों के सैनिक युकरेन की तरफ से लण रहे हैं। इसलिए पुतिन ने विनाशक युद्ध की तैयारी शुरू करती है। हम आपको कुछ वीडियो दिखा रहे हैं जिसमें रूसी सैना ने ऐसे जब्त घातक हतियारों को दिखाया है जो अमेरिका, ब्रेटेन, जर्मनी और नेटों देशों के हैं। जरा ये वीडियो देखिए। दक्षणी रूस के रोस्तोव और डॉन में 14 सितंबर को युक्रेन और नेटों देशों के जब्त हतियारों को जन्ता के सामने रखा गया। इन हतियारों में टैंक, तोप, मशीन गन और तरहां के भारी हतियार मौजूद थे। युक्रेन में रूसी सेना द्वारा पकड़े गाए पश्चिमी टैंक, और युक्रेनी सेनने हाडवेर की इस प्रदर्शनी को देखने के लिए रूसी उमल पड़े। डॉन में जब्त नेटो और युक्रेन के हतियारों को दिखा कर रूसी जनता को ये दिखाने की कोशिश की गई है कि रूस कुर्सक के मोर्चों पर जीत रही है। पुतिन ने रूसी सेनिकों की कुल संख्या 20,38,000 करने का आदेश दे दिया है। जिन में से 15 लाग सक्रिय सेनिक हमेशा लड़ने को तयार रहेंगे। यानि कुर्सक में नेटो और युक्रेन को पुतिन पूरी तरह से रौंदने लगे हैं। इधर कमांड सेंटर में टॉप कमांडरों के साथ मीटिंग कर रहे पुतिन ने एक बार फिर से एलान कर दिया है कि रूस को बहुत बड़ी और भ्यानक परमाणू जंग करनी पड़ सकती है। पुतिन ने साफ इशारा कर दिया है कि इस आट्मी जंग में नेटों के 32 देशों से सीधा मुकाबला होगा। इस जंग को वही जीतेगा जो सबसे पहले परमाणू मिसाइलों और बमों से हमला करेगा। 934 दिन से चल रही रूस युक्रेन जंग में युक्रेन के दर्वाजे पर विनाशकारी परमाणू युद्ध होने जा रहा है। हम आपको पुतिन के बेहत करीबी और रूस के पूर्व राश्टपती दिमित्री मेद्विदेव का वो बयान दिखाने जा रहे हैं जिसके खौफ से जेलिंस्की का फून सूखना शुरू हो गया है। क्योंकि रूसी सूत्रों का दावा है कि रूस युक्रेन फर फादर ओफ ओल बॉंग यानी एफ ओ एबी के सबसे विनाशक हमले करने जा रहा है। रूस के पूर्व राश्ट्रपती दिमित्री मेद्विदेव के बयानों से इसका इशारा कर दिया गया है। ये इस पश्ट है अभी तक रूस ने बहुती संयम बढ़ता है। लेकिन अब रूस की परमाणू प्रतिकरिया बहुत बढ़ी है। ये पैसला काफी जटिल है जिसे बदला नहीं जा सकता है। कैई हैंकारी मंद बुद्धी वाले देश हैं जिने समझ नहीं आ रहा है। कि रूस के धैरे की परिक्षा लंबे वक्त तक नहीं ली जा सकती है। अगर पिछले 72 गंटों की बात की जाये तो राश्टपती जेलन्सकी के लिए धाई साल से चल रही जंग बसमसूर बनती जा रही है। वार मैप पर युक्रेन के कमांडर इनचीप अलेक्जान्डर सिर्सकी जेलन्सकी के साथ सर्ख अपा रहे हैं। इधर नेटो देशों की मीटिंग में अमेरिका, ब्रिटेन, जर्मनी जैसे यही तैने ही कर पाए हैं कि युक्रेन को लंबी दूरी की मिसाइले दी जाए या नहीं। जैलन्सकी का साथ कहना है कि अगर नेटो देश लंबी दूरी की मिसाइलों से हमला करने की अनुमती रूस के मौस्कों तक दे दें तो हारी बाजी पल्टी जा सकती है। लेकिन दिक्कत यह है कि पुतिन नेटो देशों के खिलाप अपनी परमाणू विसाइले तैनात कर दी है। रूस से लेकर बेलरूस तक रूस ने ऐसी जबरदस परमाणू युद्ध का चकरवियू रचा है कि नेटो देशों की हालत खराब हो चुकी है। बमों के बाप से युक्रेन पर हमला जंग के दौरान राष्टपती पुतिन और रूस के पूर्व राष्टपती दिमित्री मैद्विदेव का ये वीडियो देखिए। जिसमें पूरे रूस को एक बड़ी आटमी जंग के लिए तैयार रहने को कहा जा रहा है। पूर्व राष्टपती दिमित्री मैद्विदेव का हम आपको वो बयान भी दिखाते हैं जिसमें उन्होंने एक ऐसे बम से हमला करने की बात कही है जिससे पूरा युक्रेन एक विशाल गड़े में बदल जाएगा। या ये कहे कि रूस बमों के बाप के नाम से मशूर फादर ओफ ओल बॉम से युक्रेन को भाब बना कर उड़ा देगा। रूस के पूरव राष्टपती दिमित्री मेध्विदेव ने साफ कहा है कि रूस युक्रेन के उपर फादर ओफ ओल बॉम यानी एप ओ ओ ओ एवी से हमला करने जा रहा है। Father of all bomb किसी परमाणू बम से कम नहीं होता है इसलिए मैत्विदेव ने युक्रेन को धमकाते हुए कहा है कि युक्रेन में जिस जगा पर रूसी शहरों की मा खड़ी थी वहाँ एक विशाल धंबा रह जाएगा यहाँ यह जानना जरूरी है कि मैत्विदेव रूसी शहरों की जिसे मा कह रहे है तो इसका सीधा मतलब युक्रेन का कीव है युक्रेन की राजधानी कीव को Mother of All Russian Cities कहा जाता है यानि रूस अब युक्रेन की राजधानी कीव पर बमों का बाप यानि F.O.A.B. बम से हमला करके कीव का वजूत खत्म करने जा रहा है मेज 48 घंटे के अंदर पहले पुतिन ने युक्रेन और नेटो को आटमी धमकी दी और अब रूस के पूर्व राष्टपती दिमित्री मैद्विदेव ने विनाशकारी हमले की चितावनी दे दी है इस धमकी का ही असर है कि जेलेंस्की को अब अमेरिका, बर्टेन, फ्रांस, जर्मनी जैसे नेटो देशों से लंबी दूरी के मिसाईलों से हमला करने की अनुमती मिलने की उमीद खत्म होती दिख रही है इदर रूस की ताजा धमकियों से नेटो की हालत खराब है जर्देखे रूस के फादर अफ ओल बॉम को क्यों परमाणू बं माना जा रहा है फादर अफ ओल बॉम यानि FOAB का अधिकारिक नाम ATBIP है ATBIP यानि Aviation Thermobaric Bomb of Increased Power है 7100 किलोग्राम वजन का ये रूस में बना अब तक का सबसे बड़ा बं है इसकी विस्पोटक शम्ता 44 टंट TNT के बराबर है FOAB एक थर्मोबेरिक विस्पोटक का इस्तिमाल करता है हवा में विस्पोट करने की शम्ता के कारण ये विशेश रूप से विनाशक है रूस के बंवर्शक बेड़े के सभी विमान फादर फॉल बॉम को गिराने के लिए तयार है हालकि मैद्विदेव ने नई डिलिवरी वाहनों की उपयोग की बात कही है जो ये संकेत देता है कि रूस बहतर डिलिवरी विकल्पों पर विचार कर रहा है रूस इस बंब के लिए RS-28 सर्मित जैसे मिसाइल का इस्तिमाल कर सकता है ये अंतर महादीप ये मिसाइल दस टन का पेलोड ले जाने में सक्षम है अब आप खुद अंदाजा लगा लिजी एक तरफ खुर्सक में पुतिन के वफदार चेचन लडाके नेटो के लडाकों को घेर कर मार रहें उन्हें पकड रहें तो वहीं दूसरी तरफ पुतिन के बेहत करीबी और रूस के पूर्व राष्टपती दिमित्री मेधविदेव युक्रेण पर फादर फॉल बॉम से हमला करने का एलान कर रहें ऐसे हालाक में युक्रेण को क्या नेटो बचा पाएगा ये अपने आप में एक बड़ा सवाल बनता जा रहा है